कांग्रेस के दिग्गज नेता सचिन पायलट मंगलवार को विधानसभा चुनाव में कांग्रेस की हार को लेकर पहली बार खुलकर बोले। उन्होंने कहा कि ये विधानसभा चुनाव जीतने का हमारे पास काफी अच्छा मौका था, लेकिन हम जीत हासिल नहीं कर पाए। अगर हम कुछ और प्रयास करते तो शायद राजस्थान का रिवाज तोड़कर हम फिर से राजस्थान में कांग्रेस की सरकार बनाते। पायलट राजधानी जयपुर में एक निजी चैनल की ओर से आयोजित कार्यक्रम में अपनी बात रख रहे थे। पायलट ने कार्यक्रम में हाल ही में विधानसभा चुनाव के दौरान कांग्रेस की हुई हार के बाद उन्होंने खुलकर बात की। उन्होंने कहा कि राजस्थान में सरकार बनाने का हमारे पास बहुत अच्छा मौका था, लेकिन हमसे चूक हुई है। इसके कारण ये मौका हमारे हाथ से निकल गया। उन्होंने सुखजिंदर सिंह रंधावा और गोविंद सिंह डोटासरा की बात को दोहराते हुए कहा कि हमने मंत्रियों को टिकट दिए जो नहीं जीत पाए। आपको बता दें कि कांग्रेस ने इस चुनाव में 25 पूर्व मंत्रियों को टिकट दिए, लेकिन 17 से 18 मंत्री चुनाव हार गए। उन्होंने इस पर बड़ा सवाल खड़ा करते हुए कहा कि यदि हम इन सीटों पर दूसरे उम्मीदवार उतारते तो शायद हमारा प्रदर्शन और बेहतर हो सकता था। इस दौरान सचिन पायलट ने विधानसभा चुनाव में कांग्रेस की हार को लेकर कई कारण बताए। उन्होंने कहा कि कांग्रेस का कार्यकर्ता पार्टी की अहम कड़ी होता है। पायलट ने कहा कि पार्टी शायद अपने कार्यकर्ताओं का ख्याल रखने में विफल रही है। उन्होंने कहा कि हमारे कार्यकर्ताओं ने सरकार वापस रिपीट हो, इसके लिए कड़ी मेहनत की। अगर हम उन्हें और अधिक सम्मान देते तो शायद हमें इस बार चुनाव में बड़ी जीत मिल सकती थी, क्योंकि कार्यकर्ताओं का दिया गया सम्मान उनकी बड़ी ऊर्जा होती है।